Hi everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं अपने नेल से gel polish remove करने वाली हूँ। तो ये gel polish मैंने एक वीक से ज़्यादा टाइम हो गया मैंने लगाई थी अपने नेल्स पे और अभी भी बिल्कुल सही लगी हुई है, कहीं से भी ख़राब नहीं हुई। तो अगर आपको देखना है कि कैसे सही तरीके से लगानी चाहिए gel polish अपने नेल्स पे, तो मैंने वीडियो बनाई हुई है। लास्ट वीडियो मेरी इसी टॉपिक पे थी, तो आप जाके देख सकते हैं। सो शुरू करते हैं रिमूवल का प्रोसेस। और आज मैं सोक ऑफ मेथड यूज़ करने वाली हूँ gel polish को रिमूव करने के लिए। सबसे पहले तो हमें ये जो हार्ड सी सील बनी हुई है टॉप कोट की नेल के ऊपर, तो इसको रिमूव करना है। और उसको रिमूव करने के लिए हैंड फाइल भी मैं यूज़ करूँगी और E-file भी यूज़ करके दिखाऊँगी आपको। तो सबसे पहले तो इसमें हमें सैंडिंग बिट को फिट कर लेना है और यह है सैंडिंग बिट, और इसके ऊपर मैंने 180 ग्रेड सैंडिंग बैंड लगाया हुआ है। तो इसको मैं सही से फिट कर लूँगी और फिर मैं बाद में आपको इसको यूज़ करके भी दिखाऊँगी। ओके, तो पहले मैं एक नेल के ऊपर हैंड फाइल यूज़ कर लेती हूँ और फिर बाद में बाकी नेल्स के ऊपर मैं आपको E-file यूज़ करके दिखा दूँगी। सो इससे पहले तो ये सील ब्रेक कर लेनी है और उसके बाद मैंने सोचा थोड़ी सी gel polish भी इसके साथ ही रिमूव कर लेंगे, तो उससे फिर सोकिंग में ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट होगा। तो मैं यहाँ पे 150 ग्रेड नेल फाइल यूज़ कर रही हूँ, आप 180 यूज़ कर सकते हैं, 100 वाला भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी यूज़ करें, लेकिन बस ध्यान में ये रखना है कि बहुत ध्यान से आपने नेल्स फाइल करने हैं और नेल फाइल के साथ ज़्यादा नहीं घिसना, ये ना हो कि आप नेल सरफेस को टच करें और वो इस तरह से फिर नेल्स वीक हो जाते हैं। तो मैंने भी यहाँ पे नेल प्लेट को डैमेज किए बगैर इस नेल फाइल से जितनी gel polish रिमूव हो सकती थी वो कर ली और बाकी हम अब सोक करके ईज़िली उसको रिमूव कर लेंगे। तो हैंड फाइल के बाद अब इसी फाइल को यूज़ करते हुए मैं ये सील ब्रेक कर रही हूँ और इसी के साथ मैं थोड़ी सी gel polish भी रिमूव कर लूँगी। तो मैं इसको यहाँ पे बहुत लो स्पीड पे रख के यूज़ कर रही हूँ। बहुत ध्यान से आपने इसको यूज़ करना है। शुरू शुरू में थोड़ी मुश्किल होती है, लेकिन प्रैक्टिस के बाद फिर इतना मुश्किल नहीं लगता इसको यूज़ करना। मैं भी इसको बहुत आराम से यूज़ कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी अर्सा हो गया मैंने इसके साथ प्रैक्टिस नहीं की, तो काफ़ी ध्यान से यूज़ करना पड़ रहा है। और मज़े की बात यह है कि जब मैंने अपना नेल्स वाला कोर्स कंप्लीट किया तो सबसे पहली जो चीज़ मैंने ऑर्डर की थी वो ये वाली नेल ड्रिल ही थी और 6 महीने हो गए होंगे इसको आए हुए। अभी तक शायद मैंने 2 या 3 दफ़ा इसको यूज़ किया है। तो ऑर्डर तो मैंने इसलिए की थी कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है क्योंकि आजकल इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और इसके साथ आपका काम भी काफ़ी आसान हो जाता है ना। तो ड्राई मैनिक्योर में आप इसको यूज़ करें तो बहुत आपको हेल्प मिलती है और पॉलीजेल और एक्रेलिक रिमूवल में भी इसका बहुत इस्तेमाल होता है। तो काम तो आपका ये बहुत आसान करती है, लेकिन थोड़ी प्रैक्टिस चाहिए होती है। सो अगर आपको भी यूज़ करनी है तो मैंने तो अली एक्सप्रेस से ऑर्डर की थी, तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो प्राइस तो इसकी काफ़ी रीज़नेबल थी और ड्रिल के साथ साथ काफ़ी ड्रिल बिट्स भी मिल रही थी। बस थोड़ा सा साउंड का इशू है और मैंने इस क्लिप की साउंड भी ऑन की हुई, आपको आवाज़ आ रही होगी।
कुछ मिलती हैं जिनकी बिल्कुल आवाज़ नहीं आती, लेकिन वो थोड़ी सी एक्सपेंसिव हो जाती हैं। सो मुझे बस प्रैक्टिस के लिए चाहिए थी तो मैंने फिर ये वाली ले ली। आपको अभी अगर शुरू में प्रैक्टिस ही करनी है तो I think ये अच्छी है, आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। ओके, तो दोनों हाथ के नेल से ड्रिल के साथ जितनी gel polish remove करनी थी कर ली। अब मैं इनको एक दफ़ा अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ अल्कोहल और कॉटन पैड के साथ। तो नेल्स को साफ़ करने के बाद अब हम शुरू करेंगे सोकिंग का प्रोसेस, और उसके लिए मैं OPI का ये लेकर रिमूवर यूज़ कर रही हूँ। आप भी कोई भी gel polish remover यूज़ कर लें, वरना एसीटोन यूज़ कर लें। और ये याद रखें कि नॉर्मल जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है उससे जेल पॉलिश रिमूव नहीं होती। तो मैंने उस लिक्विड को इस नेल पॉलिश रिमूवर वाली बॉटल में डाल लिया, इसे यूज़ करने में काफ़ी आसानी रहती है, सो इसीलिए। तो दूसरी चीज़ जो हमें चाहिए वो है कॉटन पैड्स, और इनको मैं दरमियान में से काट लूँगी, 2 पीसेस कर लूँगी। 4 पीसेस भी आप करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इनको बस 2 पीसेस में ही कट किया है सबको। और इन सबको कट कर लेने के बाद अब जो हमें अगली चीज़ चाहिए वो है एलुमिनियम फाइल, और इसको भी मैंने स्मॉल पीसेस में कट कर लिया है। तो अब सारी चीज़ें रेडी हैं जो हमें चाहिए। तो अब मैं बॉटल का लॉक खोलूँगी, ओपन करूँगी इसको, और फिर मैं एक कॉटन पैड का पीस लूँगी और उसको इस लिक्विड में अच्छे से सोक कर लूँगी। और सोक करने के बाद मैं उसको अपने नेल के ऊपर अच्छे से रैप कर लूँगी। तो पहले कॉटन पैड का पीस रैप करना है और फिर हमने फॉइल का एक बड़ा पीस लेना है और उसको भी हमने फिर कॉटन पैड के ऊपर अच्छे से रैप कर लेना है। तो इसको टाइटली रैप करना है, इसे ढीला सा नहीं छोड़ना। सो जितना हो सकता है उतना आप इसको टाइटली रैप कर लें और फिर 10 मिनट के लिए छोड़ दें। सो अब यही स्टेप्स मैं बाकी नेल्स के ऊपर भी कर लेती हूँ रिपीट, और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है।
तो पहले मैं एक हाथ के नेल से ही gel polish remove करने वाली हूँ और इसका रैपिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब मैं 5 मिनट वेट कर लेती हूँ। सबसे पहले जिस नेल को रैप किया था उसी का फाइल पेपर खोल लेते हैं। इसको 10 मिनट हो चुके हैं। तो ये देखा आपने, काफ़ी उतर चुकी है gel polish, और जो अभी नहीं उतरी, थोड़ी सी लूज़ हो रही है फ्लेक्स बन के, तो उसको इस वुडन स्टिक के साथ ऐसे निकाल लेंगे। ध्यान रखना है कि आराम से आपने जो इजीली उतर रही है उसी को उतारना है, ज़्यादा आपने ज़ोर से इसको नहीं करना, स्क्रैच बन जाएंगे वरना आपकी नेल प्लेट पे और नेल डैमेज होगा। तो ज़्यादा प्रेशर अप्लाई किए बगैर जो उतर रही है gel polish उसको उतार लेंगे, और जो फिर भी रह जाएगी, इजीली नहीं उतरेगी, उसको दोबारा से रैप कर देंगे कुछ मिनट के लिए, और फिर वो जब दोबारा खोलेंगे तो वो इजीली फिर उतर जाएगी। इसको मैं एक दफ़ा क्लीन कर लेती हूँ नेल को, थोड़ा आइडिया हो जाए कि कहाँ कहाँ से अभी नहीं उतरी। तो अब मैं इस कॉटन पैड के ऊपर दोबारा से थोड़ा सा gel polish removal लगाऊंगी और फिर इसको रैप कर लूँगी 3-4 मिनट के लिए। अच्छा, तो उसको दोबारा रैप करने के बाद अब मैं दूसरा फाइल खोल रही हूँ और इसके ऊपर से अब मैं gel polish remove कर लूँगी जैसे मैंने पिछले नेल के ऊपर से रिमूव की। और एक बात आपने ध्यान में रखनी है कि एक टाइम पे आपने एक ही फ़ाइल को खोलना है जेल पॉलिश को रिमूव करने के लिए। अगर आप सब फाइल्स को एक ही दफ़ा 10 मिनट के बाद खोल के बैठ जाएंगे तो फिर जेल पॉलिश दोबारा से हार्ड हो जाएगी। इसलिए एक फ़ाइल को एक टाइम पे खोलें, उस नेल को साफ़ कर लें, रिमूव कर लें जेल पॉलिश, और फिर दूसरे नेल का फ़ाइल खोलें। तो इस नेल के ऊपर से भी थोड़ी सी जेल पॉलिश नहीं उतरी थी, सो इसको मैं दोबारा रैप करने वाली हूँ 3-4 मिनट के लिए। तो अब बाकी फाइल्स को रिमूव करने से पहले मैं थोड़ा सा वेट कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा टाइम मिल जाए जेल पॉलिश रिमूवर को अपना काम करने के लिए। और अब 5 मिनट के बाद मैं ये वाली फ़ाइल खोल के चेक कर रही हूँ। तो सेम प्रोसेस जो मैंने पहले किया था रिमूव करने के लिए जेल पॉलिश को, वही मैं रिपीट करने वाली हूँ बाकी नेल्स के ऊपर भी। तो अगर आप इस पार्ट को स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। तो इस सारे प्रोसेस में आधा घंटा तो आपका आराम से लग जाता है, और अगर आप घर पे खुद ही अपनी जेल पॉलिश रिमूव कर रहे हैं तो हो सकता है थोड़ा ज़्यादा टाइम भी लग जाए।
ओके, तो फाइनली इस हाथ के नेल्स से तो gel polish remove हो गई और अब मैं इनको अच्छे से अल्कोहल और कॉटन पैड से साफ़ कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि मेरे नेल्स कहीं से भी डैमेज नहीं हुए इस पूरे प्रोसेस में और काफ़ी हेल्दी नज़र आ रहे हैं। सो अगर आप भी यही सेम स्टेप्स फॉलो करेंगे तो आपको भी यही सेम रिजल्ट्स मिलेंगे। तो इस हाथ के नेल्स की तो gel polish remove हो गई और दूसरे हाथ की मैं ऑफ कैमरा रिमूव कर लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। तो दूसरे हाथ की भी gel polish remove हो गई और ये नेल्स भी कहीं से डैमेज नहीं हुए, लेकिन इस पूरे प्रोसेस के बाद नेल्स काफ़ी डिहाइड्रेटेड लग रहे हैं। सो इनको रिहाइड्रेट करने के लिए मैं क्यूटिकल ऑयल अप्लाई कर रही हूँ और फिर मैं इसका अच्छे से मसाज करूँगी। सो क्यूटिकल ऑयल अप्लाई करने से एक तो आपके नेल्स हेल्दी होते हैं और दूसरा उनको एक अच्छी सी शाइन मिलती है। तो क्यूटिकल ऑयल वैसे भी दिन में 2-3 दफ़ा लगाते रहना चाहिए अगर आपको हेल्दी नेल्स चाहिए तो। सो इस वीडियो को मैं यहीं पर ख़त्म करूँगी। मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी और don't forget to like, share and subscribe। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। बाय।